झारखंड में तपिश दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। बढ़ती तपिश के साथ नदियाँ और कुएँ भी सूखे हैं। भूजल स्तर लगातार गिरता जा रहा है। इसके साथ ही सूबे के लोग पानी की किल्लत से जूझ रहे हैं। ज़िंदगी बूंद बूंद को तरस रही है। लोग बिना पानी के ज़िंदगी बसर करने को मजबूर हैं। हालात ऐसे हैं कि यह कहना गलत नहीं होगा कि सूबे को लोग इन दिनों भारी जल संकट से जूझ रहे हैं। झारखंड में पानी की समस्या दिन ब दिन गंभीर होती जा रही है। कहीं पानी की सप्लाई नहीं होती तो कहीं नल से पानी आता है, लेकिन वो पीने लायक नहीं होता। पिछले पंद्रह सालों से बोकारो के चास नगर निगम क्षेत्र के कई लोग ऐसी ही परेशानी से जूझ रहे हैं। हमारे संवाददाता सुरेंद्र सिंह ने इसका जायजा लिया।
कहते हैं जल ही जीवन है और जल के बिना जीवन कुछ भी नहीं है। जी, और जिस तरह से पानी की समस्या देखी जा रही है, इस वक्त हम बोकारो के सेक्टर वन में खड़ा है, जहां सप्लाई पानी के लिए लोग कतार में खड़े हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि जिस तरह से लोग कतार में खड़े हैं और यहां पर जो भी डब्बे लगाकर लाइन में खड़े हैं और ये चास से आते हैं, चास नगर निगम क्षेत्र से, वो भी सिर्फ पानी के लिए। और यह अल्ले सुबह लाइन में लगाते हैं ताकि इन्हें पीने का पानी साफ और स्वच्छ मिल सके। आइए कुछ लोग हमारे साथ हैं, हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि कितनी समस्या होती है सप्लाई पानी जब इन्हें नहीं मिलता है तो। क्या कहेंगे, कहाँ से आते हैं?
चास से आते हैं।
क्या पानी लेने के लिए?
हाँ पानी लेने के लिए।
तो कितना समस्या होता है?
बहुत दिक्कत होता है।
चास में पानी नहीं मिलता है?
नहीं मिलता है।
कितना दिन से आ रहे हैं?
पंद्रह बीस साल से।
और कितना सुबह में आते आते हैं?
छः बजे आ जाते हैं।
सर बहुत समस्या है पानी का यहाँ। हम तो पंद्रह बीस साल से यहाँ रह रहे हैं, यही ढोते यहाँ से ले जाते हैं, नहीं मिलता है तो फिर किसी तरह काम चलाना पड़ता है खरीद के।
नगर निगम में भी पाइप लगा हुआ है चास में, लेकिन क्या पानी?
उसका पानी ख़राब है सर। अगल बगल का कोई एक एक्वेरियम रखा था तो इस पानी के जगह उस पानी डाला तो उसका मछली वगैरह सब मर गया।
तो इसी डर से आप लोग नगर निगम का पानी नहीं पीते?
नहीं सर, नहीं लेते हैं। कनेक्शन रहते हुए भी हम लोग यहाँ से आके ले जाते हैं।
चास नगर निगम का पानी एक्वेरियम में डालने, उसके बाद मछली मर गई तो हम लोग पानी नहीं पीते। हमारे साथ कुछ और भी हैं, उनसे भी बात करेंगे। क्या कहेंगे क्या?
रामनगर कॉलोनी से आते हैं पानी के लिए छः बजे।
हाँ हाँ।
कभी काल यहाँ भी नहीं आता है तो वापस जाना पड़ता है।
कितना दिक्कत होता है?
बहुत दिक्कत होता है। यहाँ डेढ़ घंटा, दो घंटा लाइन में रहना पड़ता है। पानी आने के बाद भर के जाते हैं। और नगर निगम का जो पानी है वो फ्रेश नहीं है, वो पीने वाला है नहीं।
काफ़ी दिक्कत हो रही है। आप जिस तरह से देख सकते हैं तस्वीरों में लोग खड़े हैं लाइन लगाकर और पानी ले रहे हैं और भर रहे हैं। क्योंकि जो न, ये सभी चास नगर निगम के लोग हैं और चास में जिस तरह की पानी की समस्या देखी जा रही है और लोगों का कहना है कि वहाँ नगर निगम का जो पानी देता है वो गंदा है और पूरा पीला पानी आता है, जिस वजह से हम शहर की ओर आते हैं और यहाँ पर लाइन लगाकर घंटों लाइन लगाने के बाद हमें पानी मिलता है। जब पानी आता है तो हम पानी लेते हैं और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमें पानी का नसीब भी नहीं होता और हम बैरंग खाली डब्बे को लेकर ही लौट जाते हैं। तो हम आपको बता दें कि जिस तरह से चास में पानी की समस्या है, लोग त्राहिमाम कर रहे हैं, ऐसे में अगर चास नगर निगम कोई ठोस कदम नहीं उठाता है तो आने वाले समय में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। सहयोगी भोला के साथ मैं सुरेंद्र, News11 के लिए बोकारो से।
चतरा के लकलकवानाथ मंदिर में नौ दिवसीय महायज्ञ और कलश यात्रा की शुरुआत हो गई। कलश यात्रा में सैकड़ों श्रद्धालुओं ने भाग लिया। बता दें कि पुरोहित बाबा विनोद कुमार मिश्रा और बनारस से आए पुरोहितों की टोली ने इस महायज्ञ में पूजा पाठ करवाया। यज्ञ को लेकर भव्य पंडाल का निर्माण किया गया। साथ ही शहर के विभिन्न चौक चौराहों पर लाउडस्पीकर लगाए गए। मौके पर राजद नेता सत्यानंद भोक्ता और बीजेपी नेता जनार्दन पासवान समेत सैकड़ों श्रद्धालु मौजूद थे। और बात जल संकट की, रांची में जल संकट लगातार बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में पानी की समस्या से लोग बेहद परेशान हैं। वहीं रांची नगर निगम की तरफ से शहर के कई वार्डों में हर रोज लगभग 40 टैंकर पानी का डिस्ट्रीब्यूशन किया जा रहा है। इसी का जायजा लिया हमारे सहयोगी अंजनी ने।
जल संकट है, ये ये ज़रूर हम साबित कर सकते हैं क्योंकि गर्मी का मौसम है और तापमान भी लगातार बढ़ता ही जा रहा है। भले कल देर शाम बारिश हुई, थोड़ा मौसम खुशनुमा हो गया, लेकिन पानी की जो किल्लत है ये तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं। और लगातार जो है इन टैंकरों में पानी भर करके कई वार्डों में जो है लगातार डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है कि लोगों को दिक्कत ना हो, लेकिन पानी की किल्लत है। ये तमाम चीज़ों को देखने के बाद हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि पानी की परेशानी है। और यहाँ पे जो रांची नगर निगम का जो टैंकर है, इसको लेकर जो लोग जाते हैं, कई जो कर्मचारी हैं, तो इन लोगों से भी बात करते हैं कि क्या कौन सा वार्ड है जहाँ पर सबसे ज़्यादा पानी की समस्या होती है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये पानी यहाँ भरा जा रहा है और इसके बाद जो है यहाँ से पानी ले जाया जाएगा और अलग-अलग वार्डों में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो पानी की जो किल्लत है, बहुत किल्लत है पानी की, और इन चीज़ों को लेकर नगर निगम भी प्रयासरत है, लेकिन नगर निगम के साथ साथ तमाम।
जो शहर के जो लोग हैं उन्हें पानी को लेकर गंभीर होना होगा। तो हम इन्हीं लोगों से भी थोड़ा बात करते हैं। तो ये प्रतिदिन आप लोग पानी लेके जाते हैं तो कितना टैंकर पानी प्रतिदिन लेके यहाँ से कहाँ कहाँ जाते हैं?
सर प्रतिदिन तो 35 से 40 टैंकर इस डीप बोरिंग से निकलती है और सभी वार्डों में जाती है। जी।
लेकिन सबसे ज़्यादा यदि समस्या की बात करें तो किस वार्ड में सबसे ज़्यादा पानी आप लोग देते हैं?
छब्बीस, सत्ताईस और सैंतीस हो गया, अट्ठाईस हो गया, इस सब में बहुत ज़्यादा दिक्कत है। बाईस में हिंदपीढ़ी।
जब आप लोग पानी लेके जाते हैं तो माहौल क्या हो जाता है?
बहुत माहौल गंभीर हो जाता है मतलब सब लोग बाल्टी थाल अथी सब लेके दौड़ के आते हैं और सब में पानी पुर भी नहीं पाता है। कम से कम हज़ार बाल्टी लग जाता है चार हज़ार लीटर पानी में।
नगर निगम जो है लगातार पानी जरूर बांट रहा है, लेकिन News11 ये अपील करता है कि घरों में जो है रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम जो है उसे आप ज़रूर अपनाएं, तभी जो है पानी की संकट से हम उबर सकते हैं और पानी की संकट नहीं होगी, जल संचय होगा, तो ये एक अच्छी खबर होगी। News11 के लिए कैमरामैन राजा के साथ अंजनी कुमार, रांची।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।
News11 सच है तो दिखे।